Good evening dear students, welcome to English Revolution Foundation batch. This is the 26th class of this batch and today's topic is future continuous. तो स्टार्ट करते हैं। फ्यूचर में मतलब पॉसिबिलिटी की फॉर्म में आगे कोई कॉन्टिन्यूस फॉर्म में कोई बात हो आपकी तो उस पर आपका ये अप्लाई होता है। तो सबसे पहले इसका सेंटेंस फॉर्मेशन देख लेते हैं। सिंपल सा अपने वही फंडा जो हमेशा अपने करते हैं। अपने पास पहले एलिमेंट्स होने चाहिए। तो कार है अपने पास, रिपेयर का अपने पास काम है, एक्टिविटी है, तीर है, और ही अपने पास कोई पर्सन है जिससे अपने को काम करवाना है। तो बात क्या है, बात के अकॉर्डिंग सेंटेंस बनेगा। आपकी जो फीलिंग्स बात है उसके अकॉर्डिंग। वो कार कर रिपेयर कर रहा हो, कल शाम को पाँच बजे वो कार रिपेयर कर रहा होगा, इस तरीके से बात है। कर रहा होगा, कर रहा मतलब प्रोग्रेस, प्रोग्रेस है इसका मतलब क्या होगा, एलिमेंट ऑफ प्रोग्रेस जरूरी है। और एलिमेंट ऑफ प्रोग्रेस कहाँ पे आता है, एलिमेंट ऑफ प्रोग्रेस आपका जो मेन एक्शन है उस पर अप्लाई होता है। तो रिपेयरिंग यहाँ पे आ गया। जैसे ही एलिमेंट ऑफ प्रोग्रेस लगा तो रिपेयरिंग एक टाइप से आईएनजी मोड बन गया। तो यहाँ पे अपने को पता है कि सेंटेंस की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिमांड होती है वो क्या होती है कि वहाँ पे we one की फॉर्म में एक्शन जरूरी है। तो ये तो मोड बन गया। तो अब इसको एक्शन मोड को एक्शन, नाउन वगैरह किसी भी चीज़ को एक्शन बनाने के लिए यूज होता है element of action, that is be. तो यहाँ पे आपका यूज हो जाएगा be, he be repairing the car. अब आपको पता है एक्शन दे दिया, अब मॉडल भी जरूरी होता है, हर एक सेंटेंस असिस्टेंट जरूरी होता है। वर्किंग अकॉर्डिंग बात करें, कल कार को रिपेयर कर रहा होगा तो कल क्या है, चांसेस है, पॉसिबिलिटी है। तो पॉसिबिलिटी है, इसका मतलब क्या है, एलिमेंट ऑफ पॉसिबिलिटी, और क्या आएगा वो विल होता है आपका। तो he will be repairing the car. अब यहाँ पे देखो जब वो कार रिपेयर कर रहा है तो क्या आता है यहाँ पे डज आ जाता है, ठीक है, element of fix, present fix का जाता है। और डज और बी मिलकर क्या बन जाता है, इज बन जाता है। ये चीज समझ में आती है। लेकिन एक चीज आपको मैंने लिखवाई थी, do does did, ये तीन मॉडल जो होते हैं वो क्या करते हैं, बी को एब्जॉर्ब कर जाते हैं और कोई भी उसको एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। ये तीन ही मॉडल की क्वालिटी है जो उसको एब्जॉर्ब करते हैं और कोई एब्जॉर्ब नहीं करता। इसीलिए जब अपने प्रेजेंट पे बात करते हैं तो he is repairing the car आता है, फ्यूचर पे बात करते हैं तो he will be repairing the car आता है, और वहां पे वो बी अलग से आ जाता है। वो अपने कभी भी आज तक समझ में आया कि बी कहां से आ गया, समझ में आया ना, बी कहां से आ गया। बी इस तरीके से आपका आता है क्योंकि वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाता। रियल में जो आपका इज है ना वो कुछ भी नहीं है, वो क्या है, डज बी है, बस दोनों को मिलाकर लिखा गया एक फॉर्म है। Is real में कुछ नहीं होता, इसलिए अपने को बोलते हैं is M R was were क्या है, बी की फॉर्म होती है। कैसे होती है ये आज अपने को पता, समझ में आई बात। तो ये नहीं होता, आप क्या करते हो हेल्पिंग वर्ब, प्रेजेंट की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, इज एम आर, पास्ट की वॉज वर, फ्यूचर की will shall.
अगर आप इज एम आर को हेल्पिंग वर्ब ले रहे हो तो फ्यूचर की will shall, will be shall भी होगा। और अगर अपने विल सेल को लेते हैं ना तो वहां इज एम आर नहीं होगा, वॉज वर नहीं होगा, वहां पे क्या होगा आपका डू डज डिड, ये चीजें होगी। इतनी बात क्लियर है ना। तो इस तरीके से ये चीजें होती है। रियल में जो मॉडल होते हैं डू डज डिड ही होते हैं, is M R was were कुछ नहीं होता, वो डू डज डिड मिक्स होके बी के साथ बनते हैं। इतनी बात क्लियर है ना। तो ये रियलिटी है, इसीलिए अपने हमेशा कंफ्यूजन रहता है कि वहां पे बी क्यों आ जाता है, यहाँ पे बी क्यों नहीं आता, इज बी क्यों नहीं आता, यहाँ पे भी बी आया हुआ है और किस तरीके से आया हुआ है, जो अभी मैंने आपको बताया मोड बन जाता है, उसको एक्शन बनाने के लिए आता है, इस तरीके से आया हुआ है। लेकिन वहां वो उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, यहाँ पे वो उसको एब्जॉर्ब कर जाते हैं, इसलिए is M R was were बन जाते हैं। इतनी बात आई थिंक आप लोगों के क्लियर है। अब ये चीजें भी आपकी, ये बातें सारी उस पॉइंट पे भी हो सकती है। विल की जगह अगर मैं कैन कर दूं, कैन भी रिपेयरिंग, आपने देखा उन कैन के साथ भी आईएनजी आ जाता है, तो प्रोग्रेस में वो रिपेयर कर सकता है, उस चीज को कर सक रहा होगा, इस तरीके कर सक रहा है, कर पा रहा है, कर सक रहा है नहीं, कर पा रहा है, वो कार को रिपेयर कर पा रहा है, इस चीज को अपने लिखेंगे ना तो वो कैन यहाँ पे हो जाए, कैन बी रिपेयरिंग। शुड की फॉर्म में, एडवाइस की फॉर्म में करना चाहिए या कर रहना, करते हुए मोड में होना चाहिए, मतलब करते रहना चाहिए, आ रहा है पॉइंट आ रहा है, करते रहना चाहिए, शुड बी रिपेयरिंग। आपने देखा होगा ना ये चीजें मॉडल के साथ भी आई एन जी आता है, और वो मीनिंग अपने कभी समझ में नहीं आता कि यार शुड बी रिपेयरिंग का क्या मतलब होता है, शुड रिपेयर ही देखा है, क्योंकि हिंदी में भी नहीं बोल पाते, शुड बी रिपेयरिंग करना चाहिए, शुड रिपेयर भी करना चाहिए, ऐसे कैसे क्या होता है? शुड रिपेयर का मतलब होता है करना चाहिए, शुड बी रिपेयरिंग का मतलब करते हुए, करते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए, प्रोग्रेस के साथ में एडवाइस दे दी, तो प्रोग्रेस के साथ क्या एडवाइस नहीं दे सकते आप लोग, समझे? तो इस तरीके से ये चीजें वर्क करती है। प्रोग्रेस के साथ एबिलिटी बता दी, मतलब कर पा रहा है, मतलब कंटिन्यूटी रख पा रहा है, तो कैन बी रिपेयरिंग हो गया। समझ में आ रही है चीज? इस तरीके से आपकी चीजें वर्क कर रही है। स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे स्ट्रक्चर आप है ना मॉडल की फॉर्म में लिखना, सब्जेक्ट प्लस विल सेल लिखते हैं ना, तो आप विल सेल लिखो तो विल सेल लिख लो, लेकिन मॉडल लिख लो ज़्यादा अच्छा है, सभी को ले आएगा। Modal plus be plus verb I N G form plus other, ऐसे आपकी ये स्ट्रक्चर बन जाएगी। ये बात क्लियर है। और यहीं पे अपना क्या हो जाता है, प्रेजेंट के लिए is M R was were इस तरीके से हो जाता है, क्योंकि वो बी और मॉडल दोनों मिक्स हो जाते हैं, डू डज डिड, रियल में वैसे होता है आपका। इतना क्लियर है। नेगेटिव वगैरह बनाना है जल्दी बना दो। नेगेटिव में क्या करोगे, मैं डायरेक्ट यहीं पे बनाऊंगा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि चीज़ें तो आपको क्लियर है। नेगेटिव में यहीं पे बना देता हूँ, तो क्या होगा, इसके बाद में आएगा नॉट, इसके बाद में आपके मॉडल के बाद तो will not be repairing. Present में क्या होता है, इज नॉट रिपेयरिंग, रिपेयरिंग से पहले आपका क्या होता है, नोट होता है। ये भी अपने दिक्कत रहती है कि वहां पे तो नोट से पहले, रिपेयरिंग से पहले नोट होता है, और यहाँ पे बी रिपेयरिंग से पहले नोट होता है। बी से मतलब विल नॉट बी के बीच में होता है, रिपेयरिंग से पहले। पहले सर ये होता होना चाहिए ना, रिपेयरिंग का काम है, नोट रिपेयरिंग का काम, ऐसे नहीं होता। नोट अपनी परफेक्ट पोजीशन पे आएगा, विल के बाद, मॉडल के बाद ही आता है। लेकिन वहां इसमें क्या होता है, रियल में नोट आपका होता कहाँ है, डज और बी के बीच में होता है, लेकिन डज बी को एब्जॉर्व कर लिया, दूध पानी वाला कॉन्सेप्ट बताया था, तो वो इज बन जाता है, तो नोट अप, नोट अपनी जगह है, वो बस मिक्स होकर इधर आ गया, नोट तो अपनी जगह है। तो यहाँ पे ये चीजें क्लियर होती है कि रियल में आपका नोट कहाँ आता है, will not be repairing, will be not repairing नहीं होता, विल नॉट बी। ये भी, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है। अब क्लियर हुआ ना ये कंफ्यूजन, इस तरीके से वर्क करता है। तो इसका नेगेटिव यहाँ पे नोट यहाँ पे आ जाएगा, लग जाएगा। इंटेरोगेटिव बनाए तो क्या होगा, इंटेरोगेटिव में क्या करेंगे, इंटेरोगेटिव में आपका जो विल है वो उठकर क्या हो जाएगा, आगे आ जाएगा। तो will he be repairing the car. यहाँ पे बी साथ में नहीं आता, वहां होता है इज ही रिपेयरिंग, बी नहीं होता क्योंकि वो एब्जॉर्ब करके एक पानी दूध मिक्सचर है वो अलग नहीं कर सकते, वो बना हुआ उस तरीके से आता है। और यहाँ पे जो होता है वो क्या होता है, मॉडल अकेला आ जाता है क्योंकि वो एब्जॉर्ब नहीं करता, इसलिए मॉडल ही आता है, वो तो साथ में लेकर आ जाता है। तो will he be repairing the car, इतना हो जाता है। उसके बाद में अगर नोट की मैं बात करूं, नो इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव, तो नोट लगाकर इंटेरोगेटिव का कॉन्सेप्ट, तो will he not be repairing the car, इस तरीके से सेंटेंस बने। ये मैंने आपको अभी स्पीड में एक यहीं पे करवा दिया ताकि अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। ये अपने पिछली जितनी क्लास है सभी में पूरा डिटेल में करते आ रहे हैं, तो वहां पे जाकर गो थ्रू कर लेना, पता लग जाएगा अगर कोई न्यू स्टूडेंट है जिसने यही क्लास ली हो। इतना अपने क्लियर हो जाता है, इतना भाई अपने क्लियर हो जाता है। तो अब अपने इसके जो एग्जाम्पल्स हैं उनको कर लेते हैं। तो देखो सभी को कंपेयर कर दूंगा मैं, यहाँ पे तीन एग्जाम्पल लेता हूँ साथ साथ, तीनों को कंपेयर कर देते हैं। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस को, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर तीनों को। Eight nine P M now, time line बनेगी, नाउ की बात हो रही है और टाइम क्या है, नौ बजे का टाइम है, नाइन पी एम का। Eight nine P M now you are developing your sense, आप अपना सेंस डेवलप कर रहे हो, ठीक है। तो इस पॉइंट पे आपकी एक्टिविटी कब से कर रहे हो नहीं पता, कब तक करोगे नहीं पता, डायरेक्ट सिंपल फॉर्म में बात किया कर रहे हो। उसके बाद में eight nine P M yesterday, nine P M yesterday you were developing, तो नाइन पी एम जो येस्टरडे का नाइन पी एम है उस पॉइंट पे आप पास्ट येस्टरडे, येस्टरडे जो आपका है उस पर डेवलप कर रहे थे, कब से कर रहे थे नहीं पता, कब तक करोगे नहीं पता, सिंपल फॉर्म में बात है, पता होता तो परफेक्ट यूज हो जाता। तो यू वर डेवलपिंग।
अब बात कर रहा है eight nine P M tomorrow, कल की बात कर रहा है, टुमारो की मतलब फ्यूचर की बात कर रहे हैं, वहाँ पे भी नौ बजे की बात है। उस नौ बजे पे आप यू विल बी डेवलपिंग, आप अपना डेवलप कर रहे हो, कब से कर रहे हो नहीं पता, कब तक करोगे नहीं पता, ठीक है, बस उस पॉइंट पे आपकी एक्टिविटी चल रही थी। अब ये कब से कर रहे हो नहीं पता, कब तक करोगे नहीं पता, ये चीज़ अगर न्यू स्टूडेंट है उसको दिक्कत होगी तो आप जाकर है ना एक बार प्रेजेंट में, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस या पास्ट कॉन्टीन्यूस उनकी क्लासेस देखना, आपको पता लग जाएगा ये बातें कैसे होती है, क्योंकि अपने बार बार वो चीज़ें रिवाइज नहीं करेंगे, इससे क्लास अपनी लेंथी हो जाती है, अपना कोर्स और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अपने को इतना ज़्यादा नहीं रखना, बढ़ाना नहीं है कोर्स को, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना हो बार बार वही वो चीज़ें जो क्लियर है वो दोबारा से क्या करना, रेगुलर हो तो क्लियर है, रेगुलर नहीं हो तो नहीं क्लियर है, तो जाकर वो क्लियर कर लेना। तो कल की बात कर रहे हैं, कल पैसे होगा, ये आपका पूरा का पूरा यहाँ से कंपेरिजन हो गया। इतना क्लियर है, आगे चलते हैं। अब ये बात बोली आई एम गोइंग टू, अब यहाँ पे खेल खेलते हैं, अब मजा आएगा, अब रियल जो टर्निंग पॉइंट है वो आने स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि अपना काम तो वही है जो एडवांस चीज़ें हैं उनको करना। अब यहाँ दिक्कत होती है, कल वाली क्लास में मैंने बताया टुमारो दिखा, कल की बात, ये नाउ का पॉइंट है, ये बात कर रहा है कल की टुमारो की, तो ये चीज़ आई I am going, going, I am going, ये तो सर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस कैसे आ गया, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस नहीं आना चाहिए था ना कल के लिए, कल के लिए तो फ्यूचर है, तो फ्यूचर के लिए विल वगैरह आना चाहिए। तो ऐसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि विल, विल ही फ्यूचर नहीं होता, विल प्रेजेंट पे भी यूज है, विल का मतलब पॉसिबिलिटी होती है। कल मैं जाऊंगा जयपुर जाऊंगा, जैसे मैं एक और एग्जांपल लूं, I will go to Jaipur tomorrow, कल मैं जयपुर जाऊंगा, अगर ये बात होती तो क्या है, कल मैं जयपुर जाऊंगा, ठीक है, chances. I am going to Jaipur, कल मैं जयपुर जा रहा हूं पक्का, टिकट वगैरह हो चुकी है, फिक्स है, तो आपका फिक्स की फॉर्म में कल मैं जयपुर जा रहा हूं, ठीक है, तो फिक्स कर दिया। तो ये जब आपका यूज हो जाता है तो इसका मतलब क्या है, एक टाइप से फिक्स, या फिर आप बोल सकते हो डिसाइडेड, या फिर अरेंज्ड, मतलब आपने अरेंजमेंट कर लिया जाने का, डिसाइड कर लिया, तो डिसीजन ले लिया, इसका मतलब फिक्स है, मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, मतलब आपकी तरफ से फिक्स हो गया, फिक्स हो गया तो आपकी तरफ से इस तरीके से आ जाएगा। ये इतनी बात क्लियर है। तो फ्यूचर में प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज होता है, कैसे यूज होता है, किन चीज़ों के लिए यूज होता है, फिक्स डिसाइडेड के लिए यूज होता है, तो इस तरीके से आपका यूज होता है। इतना आई थिंक आपके क्लियर है। आगे चलते हैं, गोइंग टू डू समथिंग, ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपके यूज होता है। गोइंग टू डू समथिंग, मैं कुछ करने जा रहा हूँ, ये तो है गोइंग टू जयपुर, ये नाउन, गोइंग टू डू कुछ करने के लिए एक्शन, तो आपका गोइंग टू पूरा एक मॉडल की तरह वर्क करता है। यहाँ पे तो गोइंग मेन एक्शन है, यहाँ पे मेन एक्शन गोइंग नहीं है, मेन एक्शन डू है। इन दोनों में डिफरेंस अभी पता लग जाएगा। सेंटेंस लेते हैं, please hold on for ten minutes, I am going to buy some food for you. Please hold on, आप मान लो ये, ये गाड़ी अपनी गाड़ी में कहीं पे जा रहे हैं, ये मैं बैठा हूं और पीछे ये आप हमेशा ही कुछ राक्षस प्रवृत्ति के लगते हो, तभी तो ऐसे बाल रखते हो, ठीक है। तो ये देखो मैं कितना क्यूट सा हूं यहाँ पे, तो कुछ सीखो, क्यूट बनना सीखो, कैसे क्यूट बना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अपनी गाड़ी है लाल बत्ती वाली, <laughs> ठीक है, बत्ती भी लगा देते हैं, क्या है तो अपने लगाने में क्या दिक्कत है।
इस गाड़ी में हम दोनों बैठे हैं, खाने की भूख लगी है, कुछ भी है, यहाँ पे अपने को एक शॉप दिखाई दी, ये कोई शॉप है फूड की, तो रेस्टोरेंट वगैरह। तो मैंने क्या बोला आपको कि please hold on for ten minutes, दस मिनट रुको, I am going to buy some food for you, मैं आपके लिए खाना लेने जा रहा हूँ। अभी मैं गया नहीं, बस यहाँ पे बोला हूँ, यहाँ पे मैं बोला हूँ, देखो पिक्चर ध्यान से, मैं आपके लिए, मैं अभी यहाँ पे बैठा हूँ, आप मेरे बगल में बैठे हो, मैंने बोला रुको रुको दस मिनट रुको, मैं अभी खाना लेकर आता हूँ आपके। अभी मैं लेकर आऊंगा ना, जिस पॉइंट पे मैं बोल रहा हूँ ना, के जिस पॉइंट पे मैं बोल रहा हूँ, जिस पॉइंट पे मैं बोल रहा हूँ उस पॉइंट पे मैं खाना तो नहीं ले रहा ना, तो एक्शन जो बाय का काम तो नहीं कर रहा ना अभी मैं, इस पॉइंट पे सिर्फ और सिर्फ मैं बता रहा हूं कि मैं बाय करूंगा, तो बाय कहाँ होगा, इसके बाद में, मतलब आगे फ्यूचर में होगा, लेकिन फिक्स कर दिया ना कि मैं आपके लिए खाना, रुको दस मिनट मैं खाना लेने जा रहा हूं, ये बात मैंने बोली, तो यहां पे क्या हो जाएगा आपका फिक्स डिसाइडेड। तो I am इस, ये भी आपका किसके लिए यूज होता है, डिसाइडेड वगैरह के लिए यूज होता है। वो डायरेक्ट एक्शन था, ये एक्शन करने के लिए कुछ करना, वो तो डायरेक्ट कहीं जाना, डायरेक्ट ओनली गोइंग का एक्शन, जाने का। यहाँ पे कोई भी एक्शन आ जाएगा, जाने का, आने का, नहाने का, कुछ भी, सारे एक्शन आ जाएंगे, खरीदने का, सब कुछ, सारे के सारे एक्शन यहाँ पे आ जाएंगे। तो वो आपका गोइंग टू डू समथिंग इस तरीके से वर्क करता है। I am going to buy some food for you, ये चीज अपने पास आई। अगर मैं यहाँ पे देखूं इसकी जगह विल बाय यूज कर लूं तो सही होगा क्या, I will buy some food for you, दस मिनट रुको मैं आपके लिए खाना खरीदूंगा, तो ये अपना गलत हो जाएगा, क्योंकि पॉसिबिलिटी थोड़ी है, डिसाइड कर लिया मैंने, मैंने बोला, आपने बोला भूख लगी है यार क्या करूं मैं, रुको रुको दस मिनट रुको, मैं आपके लिए खाना लेकर आऊंगा, खाना लेकर आऊंगा तो वो वापस वैसे ही हो जाएगा। दस मिनट रुको मैं आपके लिए खाना, हाँ सही है, मैं आपके लिए खाना लेकर आऊंगा, तो आप बोलोगे दस मिनट रुको खाना लेकर आऊंगा, कब लेकर आएगा कोई चांस पता ही नहीं है, पॉसिबिलिटी है, लेकिन दस मिनट रुक ले मतलब दस मिनट में लेकर आऊंगा ना, फिक्स कर दिया कि नहीं कर दिया, तो दस मिनट के टाइम पीरियड में लेकर आएगा वो, तो वहां पे फिक्स कर दिया, तो फिक्स कर दिया तो आप पॉसिबिलिटी का मॉडल कैसे यूज कर लोगे, तो ये गलत होगा, श्योर गलत होगा। लेकिन स्टूडेंट्स को दिक्कत हो जाती है एग्जाम में, क्योंकि उन्होंने तो ये रटा हुआ है ना कि फ्यूचर के लिए तो विल आएगा, लेकिन फिजिकल मीनिंग कभी नहीं पता उनको कि किस तरीके से विल आता है, किस तरीके से ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस वगैरह, प्रेजेंट सिंपल वगैरह आ जाता है, ये कभी नहीं पता था उनको, इसलिए उनके साथ क्या होता है दिक्कत, और एग्जाम में वो गलत करके आ जाते हैं। समझ में आ रही है ना? तो फिजिकल मीनिंग आपको पता होना चाहिए। दस मिनट रुको मैं आपके लिए खाना लेकर आ रहा हूं, यही चीज होती है। दस मिनट रुको आपके लिए खाना लेकर आऊंगा, खाना लेकर आऊंगा, कब लेकर आएगा, पॉसिबिलिटी को बताता है डायरेक्ट, लेकिन दस मिनट का फिक्स कर दिया, फिक्स कर दिया, इसका मतलब ये आएगा। तो जहां भी आप देख लेना खुद से, आपको पता है कभी सेंटेंस आएगा क्विजेज वगैरह में तो यहाँ एरर आएगी, और फिर रटते हो कि डिसाइडेड वगैरह इस तरीके से कंटिन्यूस आएगा, ये आएगा, रटते हो फिर भूल जाते हो, तो रटना है ही नहीं। डायरेक्ट बात से पता लग रहा है क्या कि दस मिनट में खाना लेकर आना है, तो पॉसिबिलिटी नहीं है, चांसेस नहीं है, फिक्स है, लेकर आ गया, दस मिनट का टाइम दे दिया, फिक्स कर दिया, फिक्स कर दिया, तो मॉडल किसका आएगा, फिक्स का आ जाएगा, अपने आप पता लगेगा। Do does did, sorry do does आएगा, प्रेजेंट के अकॉर्डिंग फ्यूचर की बात करें ना, डू डज आएगा, और जैसे डू डज दिखेगा तो पता लग जाएगा, प्रेजेंट यूज होगा तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज होगा, प्रेजेंट सिंपल इस तरीके से यूज हो जाएगा। चीजें अपने आप रिकॉल हो जाती है। तो इस तरीके से आपको चीजें करनी होती है। इतना आई थिंक आप लोगों को क्लियर है। अब एक चीज और बात करते हैं। अब दूसरा सेंटेंस लें, please hold on for ten minutes, I am buying some food for you. अब ये गोइंग टू बाय और बाइंग दोनों चीजें आपकी होगी। I am going to buy, मैं करने जा रहा हूं, और ये I am buying, मैं खरीद रहा हूं। अब इसमें पिक्चर बनाना, दस मिनट रुको, ये आप बैठे हो, इसको बोला है दूसरी गाड़ी दोबारा से बना लेते हैं, ये आप हो और ये शॉप है। अब इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग मैं कहां पे हूं ये बताओ मुझे, ठीक है, इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग मैं कहां हूं? तो मैंने बोला दस मिनट रुको, मैं आपके लिए खाना खरीद रहा हूं, तो मैं खरीद रहा हूं, इसका मतलब एक्टिविटी अभी चल रही है। तो ये जो आपका यूज हुआ ना ऊपर वाला, ये तो गोइंग टू बाय फ्यूचर के लिए यूज हुआ, लेकिन ये I am buying है ना, ये प्रेजेंट है, मतलब अभी ये काम हो रहा है, इसका मतलब मैं यहाँ शॉप पे खड़ा हूँ। मैं कहाँ पे खड़ा हूँ? शॉप पे खड़ा हूँ और खाना खरीद रहा हूँ। आप गाड़ी में हो तो मैंने आपको क्या बोला, रुको रुको दस मिनट रुको, मैं खाना खरीद रहा हूँ। आपने बोला जल्दी आ जा भाई, मैं रुको रुको आपके लिए खाना लेकर आ रहा हूँ, मैं तो खाना ले रहा हूँ, मैं वहां पे खरीदारी चल रही है। समझ पा रहे हो ना, दोनों सेंटेंसेस में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। ऊपर वाले सेंटेंस में आप गाड़ी में बैठे हो या फिर इधर उधर शॉप के पास कहीं भी बैठे हो, लेकिन अभी आपने ऑर्डर किया नहीं है, ठीक है। गोइंग टू बाय का मतलब आप बाय करोगे, इसका मतलब ऑर्डर आपने किया नहीं है, और दूसरे वाले में आप ऑर्डर दे चुके हो। ये चीज आपके क्लियर है ना। तो इस तरीके से कंपैरिजन करते हुए चलना, दोनों सेम से लगते हैं लेकिन दोनों सेम नहीं है, पूरा का पूरा मीनिंग चेंज हो गया, जज्बात बदल दिए, भावनाएं सब कुछ बदल दिया, यहाँ पे वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, समझ में आई चीज? क्योंकि ये आपका फ्यूचर आगे की एक्टिविटी को बता रहा हूँ, ये एक्टिविटी आपकी चल रही है प्रेजेंट। अगर आपसे यहाँ पूछे तो कौ-, कौन सा बताओगे टेंस आप? Future, present continuous in the future. और ये पूछे तो आप कौन सा टेंस बताओगे? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो गया और दोनों बातें अलग होगी। तो अब यहाँ पे फीलिंग को बताने के लिए जब आप खाना खरीद रहे हो और किसी को बोलोगे कि रुको मैं आपके लिए कोई चीज़ ले रहा हूँ, तो आप कौन सा यूज़ करोगे? उस टाइम पे चल रहा है तो आप सेकंड वाला यूज़ करोगे। और अगर आप बोल रहे हो किसी ने बोला ये तो चलो ठीक है मैं आपके लिए लेकर आता हूँ, तो इस तरीके से बात करोगे तो ऊपर वाला दोनों में बहुत ज़्यादा चेंज हो जाते हैं। इसके लिए आपको उस जगह पे पहुंचना पड़ेगा, ये आप कहीं से भी बोल सकते हो, दोनों में आपको पोजीशन चेंज करनी पड़ेगी। समझ में आई ना चीज़? इस तरीके से आपके सेंटेंसेस बनते हैं, इस तरीके से फीलिंग चेंज हो जाती है। और फीलिंग के अकॉर्डिंग अगर आपको एक यही सेंटेंस आता है ना, तो आप गाड़ी में बैठ कर नहीं बोल सकते कि मैं आपके लिए खाना लेकर आऊँगा। सेकंड वाला आता है तो आप नहीं बोल पाओगे। और आपको फ्यूचर में डायरेक्ट उस तरीके से आता है, एडवांस पे नहीं आता, इस तरीके से फिजिकल मीनिंग नहीं पता है ना, तब भी नहीं बोल पाओगे। जब आप will use करोगे तो वो गलत हो जाएगा, वो बोलेगा भाई बात क्या कर रहा है, बोल तो रहा है दस मिनट में लेकर आऊँ, फिर भी बोलता है कि मैं लेकर आऊंगा, बात दस मिनट की कर रहा है फिर भी बोल रहा है दस लेकर आऊंगा, कब लेकर आएगा? फिर दस मिनट का मतलब क्या हुआ? मैं लेने जा रहा हूँ, फिक्स दस मिनट के अंदर करना पड़ेगा क्योंकि सामने वाला अंग्रेज है। यही ना बात है, फीलिंग को नहीं समझेगा वो। कभी मान लो आपको बिजनेस करना, किसी का कॉन्ट्रैक्ट लेना है उस अंग्रेज के साथ, वो बोलेगा भाई तुझे तो पता ही, तू बोल क्या रहा है, तू तो कोई भरोसा नहीं है तेरा, तो लात मार के निकाल देगा आपको। तो आपको कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए, रटना नहीं है। ऐसे नहीं एग्जाम ओरिएंटेड रट लिया रूल्स वगैरह, गलत हो गए सही हो गए, कभी नंबर आ गए कभी नहीं आए, ऐसा काम नहीं करना है। इंग्लिश आपके लाइफ टाइम में काम आएगी, आप आगे आपकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा काम आएगी, इसलिए पूरा डेप्थ में जाकर उसको सीखना होगा। तो इस तरीके से कंपैरिजन वगैरह करते हुए आपके चीज़ों को लेकर चलना है, तभी जाकर आपकी चीज़ें कॉन्सेप्ट जो आपके हैं क्लियर होंगे। इतना क्लियर है तो ठीक है, फिर समझ में आ गया। तो नेक्स्ट क्लास में अब नेक्स्ट जो बच्चे रिमेनिंग टेंसेज हैं वो करेंगे। जितने टेंसेज आपको करवा दिए गए हैं वो सारे के सारे आप साथ साथ रिवाइज करते चला करो। Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन, सॉरी डिस्क्रिप्शन क्या, वहाँ पे आपको अपनी क्विजेज वगैरह मिलेगी और वहाँ पे आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब सही हो गया सेंटेंस, ठीक है। लिंक कहाँ मिलेगा आपको, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि अपनी जो टेक्निक है वो ऑल इंडिया ऑल वर्ल्ड में पहुंचनी चाहिए, क्योंकि साइंस की फॉर्म में कैसे इंग्लिश, क्योंकि रट्टाफिकेशन चल रहा है हर जगह। अपने को अपनी जो टेक्निक वो सबके सामने लेकर आनी है, दुनिया को भी पता लगे कि रियलिटी होती क्या है। इंग्लिश भी कोई रटने वाली चीज़ नहीं है, वो भी एक साइंस है, वही आपका सेंस है। समझ में आ रही चीज़? तो ये चीज़ सबके सामने अपने को लेकर आनी है, इसलिए आपका सपोर्ट बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा ज़रूरी है। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेज को आप क्या करो, शेयर कीजिए। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।